खो यार अगर तुम लोगों ने आज 8W कोलिजन पर CM Punk के रिटरन मैश को नहीं देखा है तो गाईज मैं तुम लोगों को बता दू आज सिकागो में CM Punk के रिटरन मैश के ऊपर CM Punk को बहुत बड़ी विक्टरी मिल चुकी गए गाईज सिकागो में आज CM Punk के कोलिजन के मेन इविंट के ऊपर हमें Dream Team FTR और CM Punk देखने को मिले जहाँ पर आज CM Punk और FTR के एंटरेंस के ऊपर दी क्राउड अरीना में पूरी तरह से पागल हो जाती गए और गाईज यहाँ पर CM Punk और FTR के एंटरेंस के ऊपर पूरे अरीना मे CM FTR के चैंट टूरे होते गएं बड़ गाईज बात करें यहाँ पर अवरॉल पूरे मैच की तो गाईज आज अवरॉल यह वाला मैच करीबन 30 मिनट का लंबा मैच था जहाँ पर 30 मिनट के लंबे मैच के अंदर CM Punk और FTR के तरब से हमें चबर दस एक्सन देखने को मिला औ CM Punk और CM Punk आमने सामने आते गएं तो गाईज मैच का यह सबसे जारा सांदार मोमेंट होता है क्योंकि गाईज यहाँ पर 20 सालों के बाद फाइनली CM Punk और Samoa जो आमने सामने थे और गाईज बैक और फोर्ट काफी बढ़िया सेक्वेंस के बाद फाइनली मैच के एंडिंग के उपर Juice Robinson टेग करके अंदर आते गएं जहाँ पर FTR Juice Robinson पर उनका फिनिसर लगाती गए तो गाईज वही CM Punk उनका फिनिसर GTS हिट करते गएं और गाईज पंक के GTS के साथ सिकागो में United Center के अंदर CM Punk को बड़ी विटरे मिल जाती गए और गाईज 8W के Collision Show के ओपर CM Punk फाइनली उनका Return मैच जी चुके गएं वल गाईज दिखना बहुत यह दिलिजस्प होगा कि Collision पर पंक के Return होने के बाद अब अगले हपते CM Punk Collision पर क्या करते गएं